नमस्कार साथियों डॉक्टर उमंखना उम्योपेथि क्लीनिक इस प्रोग्राम में एक बार फिर आपका स्वागत है साथियों आज हम बात करेंगे ड्राइ स्किन के विशह में यहाँ जो हमारी स्किन होती है आकसर ड्राइ हो जाती है और कुछ लोगों की यह ड्राइ रहती ही है तो अगर आपको ड्राइ स्किन है तो आप परिशान रहते हैं आप महेंगे लोसन लगाते हैं आप महेंगी क्रीम लगाते हैं लेकिन आप भी इस बात को जानते हैं कि आज छणिक फाइदा करती है पर्मनेंट इलाज नहीं है आप क्रीम लगाते हैं तो आप चानते हैं कि वो क्रीम लगाई तो वो साम तक रही अगले दिन फिर क्रीम लगानी है मैं आज आपको बताऊंगा इस विशाई के बारे में कि आपको इन महंगी क्रीमों से निजात मिल जाए और अंदर से आपकी स्कीन इती स्वस्थ हो जाए, इती हिल्दी हो जाए कि आपको इन क्रीमों की ज़रुष कम से कम पड़े तो साथियों, चलते हैं इस सफर पे होमियोपेथी में ड्राइ स्कीन को दूर करने की कि रूखी तोचा को खत्क करने की बहुत कारगर होमियोपेथिक दवाय मुझूद हैं जो आपको पर्मनेंट क्योर कर देती हैं लेकिन उससे पहले साथ ही हम सबसे इंपार्टेंट बात बताना चाहेंगे ड्राइ स्कीन को ठीक करने की कि आपकी स्कीन डिहाइडरेटेड ना रहे आपको पानी बहुत पीना है पानी पीना बगएर पैसे का स्कीन को सबसे कुपसूरत करने का सबसे बेहतर करने का सबसे कारगर और माकूल तरीका है यह हमारी स्कीन होती है और आप चेक कर सकते हैं प्रेस करें और ये वापस अपनी जगह आ रही तो आपको पानी की ज़्यूद्ध्य के ज़र्णत है आज कल हम लोग ब्लोव का यूज करते हैं रूम हीटर्स का यूज करते हैं अपने घर पे तो उससे जो है हमारा body dehydrate होता है और हम लोग उचित पानी नहीं पीते हैं शायद life style के कारण भी की अगर जादा पानी पीएंगे तो जादा toilet आईगी और फिर हमारा काम दुखेगा तो यह जो attitude है साथियों गलत है आप अपने लिए सबसे important चीज हैं उपर वाले ने भगवान ने आपको यहाँ पर भेजा है अपने ध्यान रखने के लिए तो आप अपना ध्यान अवश्च रखे साथियों अब हम आपको बताते हैं इसकी कुछ कारगर भुम्य पचिक दवाओं के बारे में जो कि आपको जड़ से आपको dry skin सही कर देंगी हों तो किर्प्या करके बिना कुसौल्च किस्ट की राएक कोई भी होमीयो पेथिक दवा ना ले एक रस्तर करको पर्सर दो परसन तो परसन भिन हो सकती है पर्क हो सकती है तो साथियों चलते हैं वे अब आपकी इस्टूल भी पॉटी भी ड्राय रहती है और आपको इचिंग होती रहती है तो इसका दवा ब्राइणिया है आप ब्राइणिया थाटी दो-दो बूर दिन में तीन बहाद ले ले आपका इसकिन का softness आजाएगी और इसकिन आपकी dry नहीं रहेगी दूसरी दवा साथियों इसकिन को पैठी बहुत अच्छी है Sulfur Sulfur उस इस्थिति की दवा है जब हर समय आपके इसकिन में इचिंग बनी रहती हो बाड़ी में इचिंग बनी रहती हो खुझली होती हो और यहां रात में ज्यादा होती हो Sulfur का मरीज थोड़ा सा एक unhealthy skin का look देता है, dirty look देता है तो आपको लगता है आप अपनी skin से कुछ नहीं हो और अपने का इसास जागता है क्या गंदी लग रही है हमारी skin अगर यहां एसास आपके अंदर जाग जाए और आपकी skin में इचिंग हो रही हो खुझली हो जो रात में जादा हो रही हो तो आप समझ दीजे आपकी दबा सलफर है आप सलफर वन एम वीकली एक खुराक ले लिजे हर अपते सलफर वन एम की एक खुराक दो से तीन महिने तक ले लिजे निश्चित रूप से आपका dry skin में आपको बहुत आराब मिल जाएगा बहुत ठीक हो जाएगी तीसरी दबा साथियों हो पैथी में वहुत कारगर दबा dry skin की है पेट्रोलियम पेट्रोलियम 32 दो बून दिन में तीन बार आप उसे स्थिती में ले सकते हैं जब आपकी स्किन ड्राइ हो रफ हो और उसमें क्रैक्स आ रहे हो और जादा तर ये विंटर्स में हो रही हो जै दे लिए आपका जो dry skin रहे हो खतम हो जाएगा और ठीक हो जाएगी चौछी दबास आती हो इसकी बहुत कारगर dry skin के सरसा परिला सरसा परिला 32 दो पून दिन में तीन बार आप उस स्थिती में ले सकते हैं जब आपको लगता है कि आपकी skin dry हो गई है और आपके wrinkles सागए है जब ये wrinkles आपके जगह जगह आने लगते हैं और इसकिन बहुत dry रहती उसमें खिचाओ मैसूस होता है अगर यहाँ इस्थिती आ आने लगा और आप अपने को बेहतर और ठीक महसूस करने लगे फिर साथियों एक और कारगर दवा हुम्यों पैथी में आती है तो आपकी रवा मेलेंडियम 30 है इसकी दो दो बून आप दिन में तीन बार लेने फिर साथियों इसकी एक और कारगर दवा हुम्यों पैथी में आती है वह है नाइट्रिक एसिड एसिड नाइटिकम 30 आप दो दो बून तिन में तीन बार उसस्थिती में ले सकते हैं जब ईपके गहेरे क्रेक्स आरे हो डीप क्रेक्स हों और आपकी टंग में बीच में फिजतर हो जुबान में लकीर भीत में आपको दीखे आप अपनी ठंग यहां खतम हो जाएंगे और आप ठीक हो जाएंगे पिर साथ यह और बहुत कारकर्ण दवा आती है एंटिंग कुरूट थाटी दो दो बून दिन में तीन बार आप उस सिस्थी में ले सकते हैं जब आपके और के जब आपके मployक के साइड में ड्राया इसिन की मांंके प्रेक्स आ तो आपका पैट्रोलियम द्राया 18狂 और यह इंटिंग कुरूट यहां तीन राया दाल है इसमें Antim Group भी एक दवा है ये साथ यह कुछ दवाई थी आपका Dry Skin को लेकर जिसमें कि हमारी मताय भहिने बहुत सारा पैसा भी खर्च कर देती है उसको soft करने के चक्कर में लेकिन वो soft होती नहीं है वहाँ एक छड़िक ऐसास softness का देती फिर हो जाती है यदि आपके बन में कोई सवाल उठ रहा हो कोई query हो तो आप YouTube के नीचे notification में अपना question लिख सकते हैं हमें आपको संतोष जनक उत्तर देने में बड़ी प्रसंता होगी या फिर आप हमारे WhatsApp नंबर 94-15-7-6-3-8-0 पर हमको अपनी query WhatsApp कर सकते हैं मैं कोशिस करूँगा कि आपको संतोष जनक जबाब दे सको यदि आपको ये भरस सिजन आएंस इंडिया और हमारा यहाँ प्रयास आपको अच्छा लगाओ साथियों तो इस वीडियो से आपको लाब दिखता हो तो इस वीडियो को लाइक करिए शेयर करिए ताकि औरो तो क्या जातकारी पहुंच जाए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन का बटन दिया है नीचे उसको दबाईए ताकि ऐसे ही वीडियो आपके पास आते रहे और आप स्वासलाब पाते रहे धन्यवाद कार्षाइक करिए पास बाए